हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही टेस्टी palak chana dal की रेसिपी। इसको बनाने का जो तरीका है वो बहुत सिंपल है और जो भी इसे खाएगा वो अपनी उंगलियां चाटता रह जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं। यहाँ मैंने chana dal को 3 घंटे पानी में भिगो कर रखा था और अब इसका सारा पानी मैंने बिल्कुल निकाल दिया है। ये chana dal जो है इस तरीके से फूल के तैयार हो जाती है। इसको मैं ले जाकर एक कुकर में डाल देती हूँ। इसके बाद इसमें मुझे डालना होता है नमक स्वाद के अनुसार, साथ ही साथ मैं थोड़ी हल्दी पाउडर डाल देती हूँ। और ये मैं 1 स्पून घी ले रही हूँ, वो मैं इसमें डालती हूँ। ऐसा करने से इसका टेस्ट जो है बहुत ही ज़्यादा लाजवाब बनकर तैयार होता है। सिर्फ 1 स्पून घी डालना होता है। इसमें आप पानी डालती हूँ। पानी बस मुझे इतना डालना है कि हमारी chana dal अच्छी तरीके से डिप हो जाए, उसके बस आधी इंच पानी ऊपर रहे। और अब मैं कुकर का ढक्कन लगा के गैस पे रख देती हूँ और इसमें 2 सीटी आने देती हूँ। जैसे ही 2 सीटी आ जाए तो गैस को बंद कर देती हूँ और इसका प्रेशर निकलने के बाद कुकर का जब बिल्कुल सीटी निकल जाए तो मैं इसको खोल कर देखती हूँ। और देखिए मेरी ये जो chana dal है बिल्कुल सॉफ्ट हो चुकी है। हमने ये chana dal भिगो के ली थी तो हमारी 2 सीटी में chana dal अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो जाती है। अब मैं कुकर को तो साइड कर देती हूँ और एक कढ़ाई में 2 स्पून ऑयल को गर्म करती हूँ। ऑयल गर्म होने के बाद इसमें 1 स्पून जीरा डाल देती हूँ। साथ ही साथ जब जीरा चटक रहा है तो इसमें मैं 1 पिंच हींग डाल देती हूँ। 3-4 मैंने लौंग ली हैं, वो भी मैंने इसमें डाल दी हैं। इनको भी हल्की से चटकने देती हूँ, भुनने देती हूँ। इसके बाद ये मैंने बारीक कट करके प्याज ली है, वो डाल देती हूँ। साथ ही साथ हरी मिर्च कट की हुई और अदरक भी डाल देती हूँ। फ्रेंड्स, अगर आप लहसुन भी खाना पसंद करते हैं तो आप प्याज डालने से पहले थोड़ी सी लहसुन की कलियाँ डाल सकते हैं, उनको भून के फिर बाकी सामग्री ऐड कर सकते हैं। और अगर आप प्याज नहीं खाते तो आप डायरेक्ट अदरक हरी मिर्च को डाल के भून सकते हैं। जैसे ही प्याज हमारी हल्की गुलाबी हो जाए तो गैस को थोड़ा सिम करके मैं इसमें टमाटर डाल देती हूँ और टमाटर को भी इसमें हल्का सा पका लेती हूँ, जैसे टमाटर हल्के सॉफ्ट हो जाए। 1 मिनट के लिए हमें टमाटर को थोड़ा कुक करना होता है। प्याज को हल्का गुलाबी होने में 2-3 मिनट लग जाते हैं, जिसे हमने मीडियम फ्लेम पे किया था। इसके बाद मैं गैस सिम करके इसमें नमक स्वाद के अनुसार, लाल मिर्च पाउडर डाल देती हूँ। साथ ही साथ 1 पिंच हल्दी पाउडर भी डाल देती हूँ कि हल्दी पाउडर हमने दाल में भी डाला इसलिए यहाँ कम डाल रहे हैं। धनिया पाउडर डाल देती हूँ और ये मैंने कसूरी मेथी ली है वो मैं इसमें डाल देती हूँ, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। इन सब मसालों को भी अब मुझे अच्छी तरीके से कुक करना होता है। तो इन सारे मसालों को पहले तो मैं इनमें आपस में अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। मीडियम फ्लेम करके मैं सारे मसालों को इसमें मिक्स करके फिर इसमें डालती हूँ थोड़ा सा पानी। पानी मुझे बहुत हल्का सा ही डालना होता है क्योंकि हमें अभी पालक भी इसमें ऐड करना है। पालक भी हमारा खूब पानी छोड़ता है, दाल में भी पानी है, इसलिए हम पानी अभी कम रखते हैं।
और इसे अब मैं सिम गैस करके ढक कर 1-2 मिनट के लिए पका लेती हूँ ताकि मसालों सारे जो हैं आपस में खूब अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएं, खूब अच्छी सी महक आने लगे। तो हम इसे सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब देखिए इनको टमाटर भी हमारे हल्के अच्छी तरीके से मैश हो चुके हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं अच्छी तरीके से मैश हो गए हैं। तो इसके बाद अब यहाँ पे मैंने धनिया, ये जो पालक है वो लिया है, जिसे मैंने अच्छी तरीके से धोकर साफ़ करके कट करके रखा था। पालक को डाल के इसमें खूब अच्छे से मुझे मिक्स करना होता है। अभी आप देखेंगे जैसे हमने पूरा बाउल भर के पालक लिया था, लेकिन जब हम इसे कुक करेंगे तो ये अपने आप ही बहुत मतलब कम हो जाता है। आप देखेंगे, देख ही सकते हैं कितना कम हो गया। हमने बस आधे एक मिनट के लिए पकाया। तो अब हम ढककर गैस को सिम करके आधे एक मिनट के लिए पकाते हैं। और देखिए पालक ने भी कितना पानी छोड़ दिया है। जैसे मैंने कहा था अगर आप पहले ही ज़्यादा पानी डाल देंगे तो फिर आपको खूब सारी देर कुक करना पड़ेगा, क्योंकि अभी हमें दाल भी डालनी पड़ती है। इसलिए हमने इसे पानी कम कम डाल करके डालना है। अगर हमें बाद में ज़रूरत लगेगी तो हम बाद में ऐड कर देंगे। अब इसमें हमने ये जो दाल बॉईल करके रखी थी वो भी डाल दी है। इन सबको खूब अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लेते हैं। फ्रेंड्स अभी Recipe को आपको एंड तक देखना है और अगर अभी तक वीडियो लाइक नहीं किए तो वीडियो लाइक कर दीजिए। थोड़ा पानी मुझे कम लग रहा था तो मैंने पानी को ऐड कर दिया। अब मुझे इसे खूब अच्छी से पकाना होता है। तो अभी तो मैं मीडियम फ्लेम करके ही इसे मीडियम हाई फ्लेम पर ही थोड़ी देर कुक होने देती हूँ 3-4 मिनट के लिए। जैसे ही इसमें दाल में अच्छी तरीके से बॉयल आने लग जाए फिर हम इसका आगे का प्रोसेस करेंगे। तो देखिए इसमें उबाल तो आने लग गई है। तो अभी हम एक आध मिनट के लिए इसे कुक करेंगे ताकि दाल पालक आपस में मिक्सअप हो जाए। तो इसके लिए हम थोड़ा सा इसको ढक भी देते हैं 1 से 2 मिनट के लिए मीडियम सिम गैस पे इसे हम ढककर कुक कर लेते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे 1-2 मिनट के लिए ढककर कुक किया और देखिए कितनी आपस में ये एकदम मिल गई हैं, एकदम अच्छी सी खुशबू आने लग गई है और बहुत अच्छे से फ्लेवर आ गया है सारे मसाले वगैरह का भी। हमारी ये जो दाल है वो तो बिल्कुल अच्छे से बन के तैयार हो चुकी है। तो एंड में हम इसमें डाल देंगे गरम मसाला। एंड में डालने से गरम मसाला बहुत अच्छा टेस्ट आता है। साथ ही साथ मैंने धनिया पत्ती डाल दी। गैस को मैंने यहाँ बंद कर दिया और इन्हें अच्छे से मिक्स करा। अभी फ्रेंड्स यहाँ पे हमारी ये Recipe ख़त्म नहीं हुई है, इसके आगे अभी हमें लगाना है इसमें बहुत ही अच्छा टेस्टी तड़का। तो अभी ये दाल को तो हम कर देते हैं साइड। अगर आप चाहें तो इसे ऐसे भी सर्व कर सकते हैं। थोड़ा और ज़्यादा स्वादिष्ट बनाने के लिए हमें 1 स्पून घी को एक पैन में एक चौकदानी में डालती हूँ, घी गर्म होने देती हूँ। घी गर्म होने के बाद इसमें मैंने 2 हरी मिर्च, 2 साबुत लाल मिर्च, सूखी हुई जो लाल मिर्च होती है वो, इन दोनों को हल्का सा चटका के और गैस बंद करके फिर हमने यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर मैंने यूज़ किया, आप चाहे कैसा भी यूज़ कर सकते हैं। इसके ऊपर दाल के ऊपर ले जाके डाल देते हैं और इसे मिक्स करते हैं। अब मेरी ये पालक चना की जो दाल है वो बिल्कुल बनकर तैयार हो गई है। आप इसे नाम पालक चना की सब्जी भी कह सकते हैं। इसको आप रोटी के साथ सर्व कीजिए, पराठे के साथ सर्व कीजिए, जैसे चाहे मन चाहे कर सकते हैं। मेरी ये बिल्कुल बनकर तैयार हो चुकी है। तो मुझे तो फ्रेंड्स उम्मीद है आप लोगों को ये Recipe अच्छी लगी होगी। कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। मैं आप सभी से अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी। जाते जाते वीडियो को लाइक कीजिएगा। Bye bye.